गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम क्लास वन के कंप्यूटर सब्जेक्ट के बारे में वार्षिक परीक्षा में आने वाले संभावित प्रश्न के बारे में परिचर्चा करेंगे। तो देखेंगे आप video को अंत तक देखें। फर्स्ट क्वेश्चन जो आपको यहाँ स्क्रीन पे दिख रहा है, तो ध्यान देंगे बच्चों। फर्स्ट क्वेश्चन की ओर संकेत करते हैं हम। Tick the correct options. First question है कंप्यूटर सब्जेक्ट का, टिक the correct options, यानी इनमें से चार ऑप्शंस दिए गए हैं, जो कोई एक ऑप्शंस बिल्कुल राइट है तो उस पर टिक आउट करना है। तो ध्यान देंगे फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन, एक कंप्यूटर वर्क्स ऑन, यानी एक कंप्यूटर जो है वो किस चीज़ पर वर्क करता है, जिसके बारे में यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो हम ध्यान देंगे कंप्यूटर किस चीज़ के बारे में वर्क करता है। फ्यूल, फ्यूल मतलब हो गया आपका ईंधन, नहीं। मैन पावर आदमी के शक्ति से नहीं, इलेक्ट्रिसिटी यानी विद्युत से, बिल्कुल राइट आंसर इलेक्ट्रिसिटी। तो ध्यान देंगे सेकेंड क्वेश्चन की ओर। सेकेंड क्वेश्चन, ए खाली स्थान नेवर गेट्स टायर्ड, यानी क्या चीज़ है जो कभी नहीं थक पाता है। तो आप ध्यान देंगे इसमें फर्स्ट ऑप्शंस में कंप्यूटर, सेकेंड ऑप्शंस में मैन, थर्ड ऑप्शंस में हॉर्स। तो फर्स्ट ऑप्शंस की ओर ध्यान देंगे, यहाँ पे कंप्यूटर है जो कभी नहीं थकता है, जबकि मैन जो है वो क्या होता है, थक जाता है, और हॉर्स भी जो है घोड़ा थक जाता है। इसलिए आपका राइट आंसर है जो कंप्यूटर है। थर्ड क्वेश्चन की ओर चलेंगे। Third question, which part of a computer is known as the brain of a computer. बोल रहा है कि एक कंप्यूटर का कौन सा अंग एक कंप्यूटर के ब्रेन के नाम से जाना जाता है, यानी कंप्यूटर का कौन सा अंग कंप्यूटर के दिमाग के नाम से जाना जाता है। तो ऐसा हम लोग अपने पाठ में भी पढ़ चुके हैं कि सीपीयू को कंप्यूटर के दिमाग के नाम से जाना जाता है। तो अब हम इसे ऑप्शंस को ढूंढ निकालेंगे। फर्स्ट में ही मिल गया सीपीयू, तो सीपीयू आपका करेक्ट आंसर है। सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसे कंप्यूटर का दिमाग भी कहा जाता है। जबकि नेक्स्ट में कीबोर्ड है, इसे नहीं कहा जाता है। माउस है, कीबोर्ड आपका इनपुट डिवाइस हो गए, माउस भी आपका इनपुट डिवाइस है, इसके बारे में भी जान लेंगे। माउस क्या है बच्चों? Input device. कीबोर्ड क्या है बच्चों? Input device. CPU क्या है? Brain of computer. याद रखेंगे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ स्क्रीन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन इस फोर क्वेश्चन, फोर नंबर क्वेश्चन पर ध्यान देंगे। Arrow keys are blanks in numbers, यानी एरो कीज जो हैं वो कितनी संख्याएँ होती है, एरो कीज की संख्याएँ कितनी होती हैं इसके बारे में देखेंगे। तो एरो कीज की संख्याएँ जो है वो कितनी होती हैं, फोर होती हैं। कितनी होती हैं, फोर। तो आप इसे फोर पर टिक आउट कर सकते हैं। एरो कीज कितने होते हैं, फोर। अब भाई कौन कौन होते हैं एरो कीज, तो आप ध्यान देंगे एरो कीज कौन कौन होते हैं। एक एरो कीज कौन कौन होते हैं, तो एरो कीज की ओर संकेत आपको कर कर हम बताते हैं कौन कौन से एरो कीज होते हैं। One two sorry one two three four, ये चार आपको एरो कीज होते हैं। ये सभी चारों आपको एरो कीज हैं, इसे याद रखेंगे अपने माइंड में सेट करके। तो कंप्यूटर में एरो कीज कितने होते हैं बच्चों, फोर। आपको देख गया है, ए लेफ्ट है, लेफ्ट, ए आपको राइट हो गए, ए आपको डाउन और ए अप एरो कीज हैं। तो इस तरह के चार आपको एरो कीज होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिख रहा है फाइव, फाइव क्वेश्चन की ओर चलेंगे। Five question, a mouse is kept on a, यानी एक माउस को रखा जाता है तो कहाँ पे हम माउस को रखते हैं, ध्यान देंगे। फर्स्ट यहाँ पे जो कहा जा रहा है फर्स्ट ऑप्शन में कलरफुल पेपर, यानी जो कलरफुल रंग बिरंग जो पेपर हैं उस पे हम लोग रखते हैं माउस को, बिल्कुल नहीं, नहीं रखते हैं उस पे। सेकंड देखते हैं माउस पैड, आपको राइट आंसर मिल गया, किस पे रखते हैं, माउस पैड पर। माउस पैड पर हम लोग माउस को रखते हैं, इसलिए माउस पैड इसका आंसर परफेक्ट हो गया। आगे कॉटन, कॉटन मीन्स होता है रुई, तो रुई पर तो हम लोग रखते नहीं हैं माउस को, इसलिए आपका ऑप्शन गलत था। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे। Next question six number, blanks खाली स्थान, tool is use to erase drawing, यानी कौन सा टूल है जो ड्राइंग को मिटाने के लिए प्रयोग किया जाता है या किसी भी चित्र को मिटाने के लिए प्रयोग किया जाता है, तो कौन सा वो टूल है। सबसे फर्स्ट में यहाँ पे ध्यान देंगे क्या है फर्स्ट में कि इरेजर टूल जिसे हम लोग बोलते हैं, बिल्कुल राइट आंसर आपका इरेजर। इरेज मतलब होता ही है मिटाना, तो मिटाने वाला जो है वो टूल क्या है, इरेजर टूल। क्या है, इरेजर टूल। अब ध्यान देंगे पेंसिल टूल पे, पेंसिल टूल क्या होता है, पेंसिल टूल यहाँ पे ध्यान देंगे, पेंसिल टूल के द्वारा वर्किंग एरिया, जो ड्राइंग का वर्किंग एरिया है उसमें किसी चित्र को बनाया जाता है, न कि उसे मिटाया जाता है। अब देखेंगे यहाँ पे लाइन टूल, लाइन टूल में वर्किंग एरिया, जो ड्राइंग का वर्किंग एरिया होता है उसमें कि लाइन को खींचा जाता है, न कि किसी लाइन को मिटाया जाता है। तो इस प्रकार से आपका correct answer eraser tool. Next question की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको स्क्रीन पर सेवेंथ नंबर क्वेश्चन की ओर संकेत करेंगे। Seventh number question, which of the following is a storage device. बोल रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा एक स्टोरेज डिवाइस है, यानी संग्रह करने वाला युक्ति के नाम से हम लोग जिसे समझते हैं। तो इसमें से कौन सा एक जो है वो स्टोरेज डिवाइस है, यानी कोई भी चीज़ काम होती है तो उसमें जा कर के वो स्टोर हो जाता है, संग्रहित हो जाता है। तो आपका है क्या? सीडी। बिल्कुल राइट आंसर है सीडी। क्या है? सीडी। सीडी को हम लोग कॉम्पैक्ट डिस्क भी कहते हैं, इसका फुल फॉर्म है। इसमें जाकर के कोई भी काम किया हुआ स्टोर हो जाता है। पेंसिल बॉक्स बिल्कुल नहीं, पेंसिल बॉक्स बिल्कुल नहीं। आगे नेक्स्ट में देखेंगे क्या है, हार्ड बॉक्स नहीं। अगर हार्ड डिस्क होता तो संभवतः हो पाता, लेकिन हार्ड बॉक्स कुछ कंप्यूटर का डिवाइस नहीं है, इसलिए आपको राइट आंसर सी डी। क्या हुआ? C D. अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर ध्यान देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? A mouse has blanks buttons, यानी कि एक माउस के पास कितने बटन होते हैं। तो एक माउस के पास आप ध्यान देंगे कि माउस के पास दो बटन होते हैं। कितने बटन होते हैं? दो बटन होते हैं, एक लेफ्ट और एक राइट, और बीच में एक जो चक्के की तरह, व्हील की तरह होता है जिसे हम लोग स्क्रॉल बोलते हैं, वो बटन में नहीं आ पाता है, इसलिए लेफ्ट और राइट माउस में दो ही बटन होते हैं। तो अब चलेंगे अगले पेज की ओर। अगले पेज की ओर चल करके ध्यान सेकेंड क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे बच्चों। सेकेंड क्वेश्चन, सेकेंड क्वेश्चन है fill in the blanks with the help of given box. बोल रहा है कि दिए हुए बक्से में दिए हुए शब्दों से की सहायता से रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। यहाँ पे आपको एक बॉक्स दिया गया है, इस बॉक्स के हिसाब से ये बॉक्स है, इस बॉक्स के शब्द को चुन करके और रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। तो ध्यान देंगे इसके फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि ह्यूमन फील्स, यानी कि मानव महसूस करता है किस चीज़ के लिए? आफ्टर डूइंग सम वर्क्स, यानी मानव कुछ वर्क करने के दौरान या वर्क करने के बाद थकावट को महसूस करता है। किस चीज़ को महसूस करता है? थकावट को महसूस करता है। तो याद रखेंगे दोस्तों, किस चीज़ को महसूस करता है मानव? थकावट को। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन क्या है?
सेकेंड क्वेश्चन, सेकेंड क्वेश्चन की ओर संकेत करेंगे। Second question, a computer is use to book ticket at, यानी एक कंप्यूटर जो है वो टिकट को बुक कर सक करने का काम करता है या करने में प्रयोग होता है। तो प्रयोग किया जाता है एक कंप्यूटर को टिकट को बुक करने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो किस चीज़ के टिकट को, तो ध्यान देंगे रेलवे के टिकट को। किस चीज़ को, रेलवे के टिकट को। तो अब चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे। थर्ड क्वेश्चन ब्लैंक्स, यहाँ पे इज एन इनपुट डिवाइस, तो क्या इनपुट डिवाइस है, तो इनपुट डिवाइस में हम यहाँ पे बता सकते हैं कि इनपुट डिवाइस आपका माउस हो गया, आप इसे माउस को इनपुट डिवाइस कह सकते हैं, और आपको कीबोर्ड इनपुट डिवाइस हो गए, स्कैनर इनपुट डिवाइस हो गए, ये सभी इनपुट डिवाइस कहलाते हैं। तो अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा है, fourth question, key marked with A to Z are, यानी की जो की है वो ए टू जेड लेटर को संकेत करता है, उसे कौन की हम लोग कहते हैं, तो उसे अल्फ़ाबेट कीज कहा जाता है, जिसमें ए टू जेड लेटर होता है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा है स्क्रीन पे, a mouse has blanks buttons, यानी एक माउस के पास कितने बटन होते हैं। तो अभी थोड़ा से पहले आपको मिला था कि माउस के कितने बटन, दो बटन होते हैं। तो माउस में दो बटन होते हैं, एक लेफ्ट और एक राइट, याद रखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा स्क्रीन पे, Juicer is use to make, यानी जूसर को प्रयोग किया जाता है तो किसके लिए प्रयोग करते हैं जूसर को, ऑटोमेटिकली है आपको, जूसर को हम लोग किस लिए प्रयोग करते हैं, जूस को बनाने के लिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी खाली जगह key is called the longest key on the keyboard, यानी कौन सा की है जो कीबोर्ड पर सबसे लंबे की कहलाता है, तो ये स्पेस बार है। कौन सा की है, ये स्पेस बार है। याद रखेंगे दोस्तों, कौन है, स्पेस बार। स्पेस बार जो की है वो क्या होता है, बहुत लंबा होता है, स्पेस बार। याद रखेंगे स्पेस बार। स्पेस बार को हम यहाँ पे चिन्हित कर सकते हैं इस प्रकार से, स्पेस बार। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। एट क्वेश्चन, खाली जगह यानी कि कौन सा is use to colour drawing, कौन सा टूल जो है वो ड्राइंग को कलर करने के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी चित्र को रंग भरने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो फिल कलर टूल। कौन सा टूल? Fill colour tool. तो याद रखेंगे बच्चों, फिल कलर टूल के द्वारा हम लोग किसी भी चित्र को रंग भरने का काम करते हैं। तो अब चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, थर्ड नंबर क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे। थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या है? Third number, match the following tools with their mouse. यानी यहाँ पे थर्ड नंबर के जो क्वेश्चन है इस पे ध्यान देंगे। थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या है, बोला जा रहा है match the following tools with their mouse, यानी कि माउस के साथ निम्नलिखित में कौन से टूल को मिलान किया जा सकता है। तो अब यहाँ पे ध्यान देंगे किसके साथ मिलाया जा सकता है। जैसा कि आपको राइट साइड में इंडिकेट हम कर दें कि यहाँ पे आंसर को दिखाया गया है। तो लाइन टूल जो है वो लाइन टूल यहीं से ऐसे ये आपका लाइन टूल हो गया। लाइन का मतलब कि रेखा हो गया। जैसा कि आप देख सकते हैं एरो, एरो मीन्स आपका तीर होता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। रेक्टेंगल मीन्स आयत होता है, जो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे रहा। कर्व मतलब होता है टेढ़ी मेढ़ी लकीर, ये आपका यहाँ पे रहा। और स्टार तो आप समझते ही हैं, जिसकी सिक्स भुजाएँ साइड से निकली हुई होती हैं। तो इस प्रकार से आपका थर्ड क्वेश्चन का आंसर समाप्त हुआ। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, जैसा कि यहाँ पे दिखाया भी गया है। आंसर को एक बार इंडिकेट कर देंगे कि यहाँ पे दिखाया गया है। अब आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, यानी फोर्थ क्वेश्चन की ओर। Fourth number question, fourth number question ये रहा आपको, what is the full form of following, निम्नलिखित का पूर्ण रूप क्या है। यानी ये शॉर्ट फॉर्म दिया हुआ है लेफ्ट साइड में, जैसा कि यहाँ पे दिख रहा है क्या है, सीपीयू, ये शॉर्ट फॉर्म दिया हुआ है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसका फुल फॉर्म जो है वो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है बच्चों, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आप यहाँ पे ध्यान देंगे, अगले क्या है, अगले है सीडी। सीडी का फुल फॉर्म क्या होता है, कंपैक्ट डिस्क। याद रखेंगे बच्चों, सीडी का full form compact disc. Next question की ओर चलते हैं, डीवीडी क्या है, डीवीडी। डीवीडी का हम लोग बोलते हैं डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। क्या बोलते हैं डीवीडी को, डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। तो याद रखेंगे बच्चों, digital versatile disc. Next question की ओर चलते हैं, रोम। रोम को हम लोग रीड ओनली मेमोरी के नाम से भी जानते हैं। रोम को रीड ओनली मेमोरी के नाम से।
चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Next question, write T for true and F for false statement, यानी सही कथन के सामने ट्रू यानी कि टी को लगा करके या सही का निशान लगाएँ और गलत कथनों के सामने एफ या गलत का निशान लगाएँ। तो जैसा कि हम देख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन ये आपका यहाँ कि machines makes our works easier, बोल रहा है कि मशीन जो है हमारे काम को आसान बना देता है, ये बिल्कुल राइट है, मशीन जो हमारे काम को आसान बना देता है। Second question, a computer never gets tired, बोल रहा है कि कंप्यूटर कभी भी थकता नहीं है क्योंकि वह सजीव प्राणी नहीं है, इसलिए वह कभी भी थकता नहीं है, इसलिए ये भी राइट हुआ आपका। थर्ड क्वेश्चन की ओर चलेंगे। A monitor looks like a television, यानी एक मॉनिटर है जो कंप्यूटर के हम लोग जिसे टीवी की तरह होता है, स्क्रीन जिस पे दिखाई पड़ती है, तो एक मॉनिटर जो है एक टेलीविज़न के जैसा दिखता है, ये बिल्कुल राइट है, एक मॉनिटर जो है टेलीविज़न के जैसा दिखता है। अब फोर्थ क्वेश्चन की ओर चलेंगे। There are three arrow keys on the keyboard, बोल रहा है कि कीबोर्ड पर तीन एरो कीज होते हैं, तो नहीं, कीबोर्ड पर कितने एरो कीज होते हैं? चार होते हैं। एक होते हैं लेफ्ट एरो कीज जो ऐसा होता है, एक होते हैं राइट एरो कीज जो ऐसा होता है, एक होते हैं अप एरो कीज जो ऐसा होता है, और एक होता है डाउन एरो कीज जो ऐसा होता है। तो अब ध्यान देंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे, जैसा कि ये आपका गलत हो गया। फाइव नंबर क्वेश्चन है कि we put middle finger on the left button, यानी कि माउस पर जो हम लोग हैं वो मिडिल फिंगर को यानी कि बीच वाले को माउस के बटन पर, माउस जो है माउस पर हम लोग लेफ्ट क्लिक करने के लिए मिडिल फिंगर का प्रयोग करते हैं, तो न ही हम लोग लेफ्ट क्लिक करने के लिए लेफ्ट फिंगर का प्रयोग करते हैं, यानी कि लेफ्ट का मतलब कि इंडेक्स फिंगर हम लोग उसे समझते हैं, तो इंडेक्स फिंगर का प्रयोग करते हैं, इसलिए मिडिल फिंगर का प्रयोग नहीं करते हैं, गलत हो गया। अब चलेंगे नेक्स्ट की ओर। मशीन सेव्स आवर टाइम, यानी मशीन जो है हमारे समय को सुरक्षित बचा बचाता है, ये बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है, मशीन जो है हमारे समय को बचा देता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। You can listen music on computer, आप कंप्यूटर पर म्यूजिक यानी कि संगीत को सुन सकते हैं। हाँ जी बिल्कुल सुन सकते हैं बच्चों, अपने कंप्यूटर के द्वारा किसी भी म्यूजिक को सुन सकते हैं, किसी भी संगीत को आप सुन सकते हैं, तो सही हो गया आपका। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। CPU stand for central processing unit, ये आपका बिल्कुल राइट है। सीपीयू जो है उसे सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट भी कहा जाता है, आपका राइट आंसर है। आगे चलेंगे नाइन्थ क्वेश्चन की ओर। DVD stand for digital versatile disc. DVD जो है क्या चीज़, तो डिजिटल वर्सटाइल डिस्क पर स्टैंड करता है, ये बिल्कुल राइट है। तो याद रखेंगे दोस्तों। लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन जैसा कि यहाँ पे आपको दिख रहा है, a computer is living things, यानी कि कंप्यूटर जो है वह सजीव वस्तु है। जी नहीं, क्यों? क्योंकि इसमें विकास नहीं होता है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं जा सकता है, या कुछ महसूस नहीं कर सकता है, या भोजन पानी नहीं कर सकता है, इसलिए यह लिविंग थिंग्स नहीं बल्कि नॉन लिविंग थिंग्स है, इसलिए आपका गलत है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिख रहा है कि first question, write the name of four keys on the keyboard, यानी कि कीबोर्ड पर चार की के नाम को लिखें। तो चार की कौन-कौन से होते हैं? तो फर्स्ट आपका होता है नंबर की, क्या होता है? नंबर कीज। सेकंड होता है स्पेस बार कीज, थर्ड होता है इंटर कीज और फोर्थ होता है बैक स्पेस कीज। तो याद रखेंगे बच्चों। सेकंड क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Write the name of four man made machines, यानी मानव द्वारा निर्मित चार मशीन के नाम को लिखें। तो मानव द्वारा निर्मित चार मशीन देखिए यहाँ पे दिया गया। तो फर्स्ट में क्या है? Washing machine, second juicer, third refrigerator और फोर्थ आपको टेलीविजन। इस प्रकार से अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सी, ध्यान देंगे। Write the name of four part of a computer. Computer के चार अंगों के नाम लिखें। तो कंप्यूटर के मुख्य चार अंग हैं कौन-कौन? तो एक है मॉनिटर, दूसरे नंबर पर है कीबोर्ड, थर्ड में है क्या, तीसरे नंबर पर माउस और चौथे नंबर पर क्या है, प्रिंटर। तो याद रखेंगे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। Write the name of three tools of a computer. Computer के तीन टूल के नाम को लिखें। तो क्या-क्या तीन टूल हैं? फर्स्ट टूल आपका यहाँ पे टेक्स्ट टूल, जिसमें लिखने के काम किया जाता है। पेंसिल टूल, इसमें चित्र बनाने के द्वारा काम किया जाता है। और एक है मैग्नीफायर टूल, इससे किसी चीज़ को बढ़ाने में काम किया जाता है, किसी चीज़ को बढ़ा कर देखा जा सकता है। तो अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, यानी ई नंबर क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे। What is use of a mouse pointer, यानी माउस पॉइंटर का प्रयोग क्या है। तो माउस पॉइंटर का प्रयोग क्या है, ध्यान देंगे। माउस पॉइंटर का प्रयोग कि mouse pointer is use to point to things on the computer, यानी माउस पॉइंटर कंप्यूटर पर किसी चीज़ को पॉइंट करने के लिए या बिंदु करने के लिए ही प्रयोग किया जाता है। तो ध्यान देंगे बच्चों, माउस पॉइंटर का प्रयोग किसी कंप्यूटर पर किसी चीज़ को पॉइंट करने के लिए ही प्रयोग। अगले क्वेश्चन एफ नंबर क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे। एफ नंबर क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, what is a pen drive. Pen drive क्या है, तो पेन ड्राइव की देखेंगे, पेन ड्राइव क्या है आंसर इनके। तो ये pen drive is a small in size, यानी कि एक पेन ड्राइव जो है वह छोटे से आकार में होता है, and store a large amount of data, और डाटा को बहुत बड़ी सी मात्राओं में संग्रहित करता है, बट परंतु less than the hard disk, परंतु जो है वह हार्ड डिस्क से क्या होता है, छोटा होता है, हार्ड डिस्क से छोटा होता है। इस प्रकार से अगली क्वेश्चन की ओर चलेंगे। जी है यहाँ पे, जी नंबर क्वेश्चन की ओर संकेत करेंगे। G, what is an eraser tool, यानी एक इरेजर टूल क्या है। इरेजर से ऐसे ही समझ में आ रही है कि इरेज मतलब होता है मिटाना, तो ये मिटाने का काम ही करता होगा। तो देखते हैं इसके बारे में, आंसर पर परिचर्चा करेंगे। ध्यान देंगे बच्चों, आंसर क्या है, जैसा कि हम यहाँ पे देख सकते हैं आंसर क्या है। आंसर की ओर, it is to rub off some things that is wrong. बोल रहा है कि यह किसी भी चीज को रब यानी हटाने या मिटाने का काम आता है, डैट इज रॉन्ग जो गलत हो जाता है। The, the erase tool is use to erase the part of a drawing. बोल रहा है कि इरेज टूल जो मिटाने वाला टूल है वह किसी भी ड्राइंग के पार्ट को मिटाने का काम किया जाता है। वी डोंट लाइक, जिसे हम लोग चाहते नहीं हैं या जिसे हम लोग पसंद नहीं करते हैं, उसे मिटाने का काम किया जाता है। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन क्या है, what is a tool. Tool क्या है, तो टूल क्या है देखेंगे यहाँ पे बच्चों। टूल क्या है, जैसा कि हमें यहाँ पे देख रहे हैं कि टूल क्या है। टूल देखिए क्या है बच्चों, तो tool is a special program that is use to perform a particular function. यानी कि टूल क्या है, एक विशेष प्रकार का प्रोग्राम है जो एक विशेष प्रकार के कार्यों को परफॉर्म करने के लिए काम किया जाता है या प्रयोग किया जाता है। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन क्या है, व्हाट इज ए कंप्यूटर, यानी कंप्यूटर क्या है। तो देखेंगे बच्चों कंप्यूटर क्या है, आपको पता ही होगा कि कंप्यूटर क्या है, तो जरा एक बार आप ही बोलकर बताएंगे कंप्यूटर क्या है। देखेंगे, जैसा कि मैंने यहाँ पे आपको रेखांकित करके बता रहा है कि कंप्यूटर इज ए मशीन, यानी कि कंप्यूटर एक यंत्र है डैट वर्क ऑन इलेक्ट्रिसिटी, जो विद्युत पर काम करता है। कंप्यूटर क्या है बच्चों, कंप्यूटर एक मशीन है जो इलेक्ट्रिसिटी पर वर्क करता है या काम करता है। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन यहाँ पे ध्यान देंगे क्या है, अगले क्वेश्चन की ओर संकेत करते हैं। व्हाट आर मशीन्स, मशीन्स क्या हैं। देखिए मशीन्स क्या हैं, व्हाट आर मशीन्स, मशीन्स क्या हैं देखेंगे तो machines, machines are man made things that make our work easy, यानी मशीन्स मानव द्वारा निर्मित एक वस्तु है जो हमारे कामों को आसान बना देता है। तो मशीन क्या करते हैं, हमारे कामों को आसान बना देते हैं, ये मानव द्वारा निर्मित होते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। अगले क्वेश्चन क्या है, अगले क्वेश्चन की ओर संकेत करेंगे। अगले question, how many types of the main part of a computer and their name, यानी कंप्यूटर के मुख्य अंग बोल रहा है कि कितने हैं और उनके नाम लिखें। तो कंप्यूटर के मुख्य अंग कितने हैं जरा ध्यान देंगे तो देयर आर फोर, मुख्य अंग कितने हैं, four. There are four main part of a computer, computer के चार मुख्य अंग हैं। कौन कौन से हैं, तो एक मॉनिटर है, दूसरा में कीबोर्ड है, एक माउस है और एक सीपीयू है। तो मॉनिटर या आपको इनपुट डिवाइस हो गया, आउटपुट डिवाइस हो गया, sorry output device, keyboard input device, mouse भी इनपुट डिवाइस, और सीपीयू तो जानते ही हैं कि ब्रेन ऑफ कंप्यूटर है, यानी कंप्यूटर का दिमाग सीपीयू को कहा जाता है। अब चलते हैं अगली क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन यहाँ पे what is single click. Single ऐसे समझ में आ रहा है कि सिंगल मतलब एक बार, तो इसका आंसर देखेंगे। आंसर यहाँ पे ध्यान देंगे, pressing the mouse button once to select an items is called single click, यानी pressing the mouse button, mouse के बटन को एक बार में दबाना और सेलेक्ट, एक बार में किसी एक आइटम को सेलेक्ट करके दबाना ही सिंगल क्लिक कहलाता है।
याद रखेंगे बच्चों, प्रेसिंग दी क्या, pressing the mouse button once to select an items, यानी एक आइटम को सेलेक्ट करके माउस बटन पर एक क्लिक करना ही सिंगल क्लिक कहलाता है। अब चलेंगे इसे अगले क्वेश्चन की ओर। What is a double click? Double click क्या है? तो pressing the mouse button twice quickly quickly to select and open and it is called double click. यानी चुने हुए किसी वस्तु को या किसी प्रोग्राम को चुने, चुनने के बाद दो बार धीरे से दबाने, माउस के बटन को दबाने की प्रक्रिया को या खोलने के लिए उसे क्या कहा जाता है? खोलने की प्रक्रिया को डबल क्लिक कहा जाता है। तो ध्यान दें, इस प्रकार से क्लास वन के कंप्यूटर सब्जेक्ट के दो हज़ार इक्कीस बाईस सत्र में वार्षिक परीक्षा में आने वाले संभावित प्रश्नों को हल किया गया। इसे अच्छी तरह से अपने नोटबुक पर नोट कर लेंगे और इसे रिमेंबर करेंगे, स्मरण करेंगे, याद करेंगे, ताकि परीक्षा में अच्छे से अच्छे अंक को आप पा सकें। धन्यवाद।